अनमोल खजाना। एक छोटे से गांव में एक पुराने मंदिर के पास एक गहरे खाई में एक अनमोल खजाना छिपा था। इस खजाने की खबर गांव के लोगों के बीच फैल थी, लेकिन कोई भी उसे ढूंढने में सफल नहीं हो पाया था। गांव का एक नौजवान आदित्य, जिसे खोजने की लालसा थी, ने तय किया कि वह इस खजाने की तलाश में निकलेगा। उसने खुद को खोजने के लिए तैयार किया और एक रात मंदिर की ओर निकल पड़ा। मंदिर के पास पहुंचते ही उसने एक गहरे खाई को देखा। खाई के अंदर अंधेरा था, लेकिन उसने अपनी दीपक वाली लाल टॉर्च की मदद से खाई में प्रवेश किया। खाई के अंदर उसे एक पुरानी चक्की नजर आई, जिसके आसपास अनेक चिंदी थे। उसने चक्की को घुमाया और एक गुप्त संदेश खोजा। संदेश में लिखा था,
अनमोल खजाना के राज का सीधा संकेत, चक्की के आसपास घूमते रहो, सच्चाई का राज खुद खुलेगा।
आदित्य ने चक्की के आसपास घूमते हुए चिंदी खोजी और एक छोटे से पत्थर के पीछे एक छोटा सा सुनहरा गोल पत्थर ढूंढा। जैसे ही वह पत्थर को खोला, उसने देखा कि वह खजाना था। खजाने में अनेक चीजें थीं, लेकिन सबसे बड़ा खजाना था एक पुरानी ग्रंथ की पुस्तक, जिसमें लिखा था, जिसे यह पुस्तक मिलेगी उसे ज्ञान और सफलता का सच्चा मार्ग मिलेगा।
इस कहानी से सीख यह है कि हर किसी के पास अपना अनमोल खजाना है, बस हमें उसे ढूंढने की निश्चितता से काम लेना होता है।